जय गुरुदेव। महर्षि वेद विज्ञान विश्वविद्यापीठ ज्योतिष विभाग द्वारा दैनिक वैदिकपंचांग प्रस्तुत करते हैं। आज दिनांक 28 जुलाई सन 2024 है। महर्षि संवत्सर 107 चल रहा है। विक्रम संवत 2081 के अंतर्गत दक्षिण अयन वर्षा ऋतु श्रावण मास कृष्ण पक्ष की आज अष्टमी तिथि दस बज के पंद्रह मिनट रात्रि पर्यंत रहेगी। तत्पश्चात नवमी तिथि शुरू होगी। आज दिन रविवार है। आज अश्विनी नक्षत्र है, तीन बजकर तीस मिनट दिन पर्यंत। तत्पश्चात भरणी नक्षत्र शुरू होगा। आज शूल योग है, बारह बजकर इक्कीस मिनट रात्रि पर्यंत। तत्पश्चात गंड योग शुरू होगा। आज वालव करण है, ग्यारह बज के चौबीस मिनट दिन पर्यंत। तत्पश्चात कौलव करण शुरू होगा। सूर्योदय का समय है पाँच बज के बाईस मिनट प्रातः। सूर्यास्त का समय है छः बज के अड़तीस मिनट सायं। राहु काल चार बज के तीस मिनट से प्रारंभ होगा, सायं छः बजे तक रहेगा। इसी क्रम में द्वादश राशियों का फल। सर्वप्रथम मेष राशि, आपको मेहनत के मुताबिक अच्छे नतीजे मिलेंगे। अपनी ऊर्जा का भरपूर इस्तेमाल करें। प्रॉपर्टी संबंधी काम पूरे होने की संभावनाएं हैं। प्रैक्टिकल रहें, भावना में बहकर कोई फैसला न लें, हानि हो सकता है। अपने वस्तुओं को संभाल कर रखें, खोने या चोरी होने की आशंका बनी रहेगी। नौकरी और बिजनेस में मंदी रहेगी। काम करने के तरीकों में बदलाव करने की जरूरत है और सेल्स संबंधी गतिविधियों में काम करने वालों को अच्छे मौके मिल सकते हैं। सरकारी नौकरी में किसी अधिकारी की वजह से तनाव भी रहेगा। वृषभ राशि, आज आपकी कोई खास जिम्मेदारी पूरी हो सकती है। किसी भी पॉलिसी में निवेश करना फायदेमंद रहेगा। परिवार के किसी सदस्य की शादी संबंधी बातचीत और तैयारी होंगी। कई तरह की योजनाएं भी बनेगी। जिम्मेदारियों का बोझ बढ़ सकता है। अपना हौसला बना करके रखना जरूरी है। अपनी कोशिशों में कमी ना आने दें और अपने स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान रखने की आवश्यकता है। कारोबार में अतिरिक्त काम करना होगा। मेहनत के अच्छे नतीजे भी प्राप्त होंगे। कोई जरूरी सूचना मिल सकती है। मल्टीनेशनल कंपनी में काम करने वालों को प्रमोशन मिल सकता है। मिथुन राशि, कई तरह की उपलब्धियों में आप बिजी हो सकते हैं। रुके कामों में तेजी आएगी। परिवार के लोगों से महत्वपूर्ण मुद्दों पर सकारात्मक विचार विमर्श होगा। धार्मिक आयोजन का विचार भी बनेगा। आज हर तरह की यात्रा स्थगित रखें, इसका कोई भी नतीजा हासिल नहीं होगा। शॉपिंग करते वक्त धोखा हो सकता है। बच्चों से संबंधित किसी समस्या का समाधान निकालने के लिए किसी अनुभवी इंसान से सलाह लें। कार्य क्षेत्र में रुके काम जल्दी निपटाने के लिए कड़े मेहनत लेने पड़ेंगे, जिसका फायदा आने वाले दिनों में प्राप्त होगा। नौकरी पेशा लोगों के काम से अधिकारी पूरी तरह संतुष्ट होंगे। कर्क राशि, पारिवारिक गतिविधियों में व्यस्त रहेंगे। आर्थिक स्थिति बेहतर करने की कोशिश सफल रहेगी। प्रभावशाली लोगों के साथ संपर्क बनेंगे जो आगे आने वाले दिनों में आपके लिए लाभदायक रहेंगे। सहज रहें, मस्त रहें। आपका दखल ज़्यादा होने से परिवार के लोग परेशान हो सकते हैं। संतान की गतिविधियों को नज़रअंदाज करना ठीक नहीं है। बिजनेस में व्यस्तता के कारण कोई फैसला लेने में हिचकिचाहट होगी। कोई भी फैसला लेने में कर्मचारियों की मदद मिलेगी। कागजी कामों में लापरवाही करना ठीक नहीं। सिंह राशि, दिन का ज़्यादा समय घर के रखरखाव में बीतेगा। धार्मिक जगहों पर आप सेवा दे सकते हैं, जिससे मानसिक शांति मिलेगी। कोई रुका हुआ सरकारी काम पूरा होना की संभावनाएं हैं। किसी इंसान की वजह से परिस्थितियां प्रतिकूल हो सकती हैं, इससे आप में तनाव और चिड़चिड़ापन रहेगा। धैर्य रखें, इसका असर आपके परिवार पर पड़ेगा। नौकरी और बिजनेस के सभी काम अपनी देखरेख में करवाएं। कन्या राशि, इस समय संतुलित रवैये से आपको लाभ प्राप्त होगा। थोड़ा समय एकांत में या किसी धार्मिक स्थान पर बिताएं। भविष्य को लेकर विचार विमर्श होगा। अनहोनी होने का डर रहेगा। नज़दीकी लोगों से बातचीत करते समय सावधान रहें। गलत फहमियों की वजह से संबंध बिगड़ सकते हैं। कार्य क्षेत्र में कर्मचारियों के साथ दोस्ताना व्यवहार रखने से उनकी कार्य क्षमता बेहतर होगी। महिलाएं अपने बिजनेस में ज़्यादा सावधान रहेंगी, सफलता भी हासिल रहे करेंगी। नौकरी में छोटी मोटी परेशानी आ सकती है। तुला राशि, आज ज़्यादातर समय परिवार के साथ बीतने से सुकून और खुशी मिलेगी। भविष्य की योजनाओं को लेकर तन महत्वपूर्ण नीतियां बनेगी। बड़े लोगों के अनुभव अपनाएं। स्टूडेंट्स पढ़ाई को लेकर गंभीर रहें। दोपहर बाद हालत थोड़े प्रतिकूल हो सकते हैं, धैर्य रखना चाहिए। युवाओं को मौज मस्ती की बजाय कैरियर और भविष्य की योजनाओं पर ध्यान देने की जरूरत है। आर्थिक मामलों में खास नतीजे नहीं मिल पाएंगे। कामकाज में मजदूर वर्ग से दिक्कत हो सकता है। गुस्से की बजाय शांति से समस्याएं सुलझाएं। नौकरी पेशा लोगों के लिए दिन अच्छा है। वृश्चिक राशि, संपर्क सूत्र अथवा मीडिया के माध्यम से कुछ नए विषयों पर जानकारी हासिल होगी। पारिवारिक तथा व्यक्तिगत गतिविधियों में उचित सामंजस्य रखने से कार्य यथासमय संपन्न हो जाएंगे। विद्यार्थियों को स्कूल या कॉलेज गतिविधियों में रुचि रहेगी। सही समय पर सही निर्णय लेना भी जरूरी है। ज़्यादा सोच विचार करने में समय न लगाएं तथा अपना आत्मविश्वास बनाए रखें। बैंक या निवेश संबंधी कोई काम न होने से मन में झुंझलाहट रहेगी। खर्चों की स्थिति बरकरार रहेगी। बिजनेस में उतार चढ़ाव रहेगा। काम ज़्यादा होने से अथॉरिटी अपने कर्मचारियों को भी दे, इससे आपका कार्यभार हल्का रहेगा। नौकरी पेशा लोग पब्लिक डीलिंग में धैर्य रखें और विवादों में न पड़ें। धनु राशि, स्वयं को जांचते परखते रहें। आज बहुत भावुक रहेंगे। दूसरों की मदद करने से आपका सम्मान बढ़ेगा। स्टूडेंट्स का मन पढ़ाई में ज़्यादा लगेगा।
समय के मुताबिक स्वयं को ढालना सीखें, ज़्यादा अड़ियल रहना ठीक नहीं है। युवाओं को भविष्य के प्रति सजग रहना जरूरी है। दूसरों की मदद के साथ परिवार का भी ध्यान रखें। बिजनेस के नज़रिए से दिन अच्छा है। स्थान संबंधी योजनाओं पर काम शुरू होगा। भविष्य की योजनाओं पर काम करेंगे, सफलता मिलेगी। कोर्ट केस के मामलों में ज़्यादा ना उलझें। मकर राशि, अत्यधिक जिम्मेदारियां रहेंगी, परंतु आप उचित व्यवस्था बनाकर हल भी निकाल लेंगे। संतान की ओर से कोई शुभ समाचार मिलने से घर में प्रसन्नतापूर्ण वातावरण रहेगा। परिवारजनों के साथ कोई मनोरंजक अथवा dharmik program भी बनेगा। भाइयों के साथ अगर कोई वाद विवाद है तो क्रोध की वजह से फिर सामंजस्य से सुलझाएं तो आपसी संबंधों में मधुरता बनी रहेगी। मानसिक शांति बनाए रखने के लिए ध्यान साधना जरूर करें। कार्य क्षेत्र में आपकी बेहतरीन कार्य प्रणाली के अनुकूल परिणाम सामने आएंगे। निश्चित ही सफलता मिलेगी। पार्टनरशिप संबंधी कोई प्रपोजल भी आ सकता है। कुंभ राशि, अनुभवी इंसान का मार्गदर्शन मिलेगा। आप शांति महसूस करेंगे। आपकी सफलता से रास्ते खुल सकते हैं। इससे चिंता दूर होगी। कामकाज और परिवार में तालमेल बनाकर रखना आपके लिए चुनौती भरा रहेगा। नज़दीकी दोस्तों और के साथ संबंधों को और बेहतर बनाने की कोशिश करें। किसी रिश्तेदार की समस्या सुलझाने में उसकी मदद करें। बिजनेस का कोई भी फैसला अपने दम पर करें। बिजनेस में आपसी मतभेद हो सकता है। व्यवहार में पारदर्शिता रखें, ऐसे संबंध फिर अच्छे रहेंगे। स्थान परिवर्तन या अंदरूनी व्यवस्था में बदलाव की जरूरत है। मीन राशि, काम रुका हुआ है तो पूरा होने की संभावना है। साथ ही कुछ लोगों से आपका फायदा मिलने की उम्मीद है। अपरिचित लोगों को जल्द ही अपने बारे में विशेष जानकारी न दें। इस बात का ध्यान जरूर रखें कि कोई पुरानी नकारात्मक बात का असर आपके काम पर पड़ सकता है। किराएदारी मामले में विवाद की स्थिति बन सकती है। बिजनेस में आपको कोशिश से उपलब्धि मिल सकती है। मेहनत और योग्यता से अपने काम अच्छे से कर पाएंगे। कमीशन और बीमा संबंधी कामों में अचानक सफलता मिलने के योग हैं। यह आज का दैनिक पंचांग एवं द्वादश राशियों का फल। इसी के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय गुरुदेव, जय maharishi.